रीवा के कृष्णा राजकपूर ऑडिटोरियम में सुशासन दिवस पर किसान सम्मेलन का आयोजन किया गया। पूर्व मंत्री एवं रीवा विधायक राजेंद्र शुक्ल ने कन्या पूजन करके किसान सम्मेलन का शुभारंभ किया। सम्मेलन में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के उद्बोधन का सजीव प्रसारण भी किया गया। प्रधानमंत्री ने ऑनलाइन माध्यम से देश के 9 करोड़ 4 लाख किसानों को किसान सम्मान निधि के रूप में अठारह हजार अट्ठानवे करोड़ रुपए की राशि उनके बैंक खाते में जारी की है। इस अवसर पर प्रधानमंत्री ने कहा कि खेती के विकास से ही देश का विकास होगा। नए कृषि कानूनों के माध्यम से किसान को अपनी उपज बेचने के लिए अच्छे बाजार का अवसर दिया जा रहा है। आज पूर्व प्रधानमंत्री स्वर्गीय अटल बिहारी वाजपेयी की जन्म जयंती है। उनका जन्मदिन सुशासन दिवस के रूप में मनाया जाता रहा है। अटल जी ने प्रधानमंत्री ग्राम सड़क योजना तथा स्वर्णिम चतुर्भुज योजना जैसी परियोजनाओं से गांव और किसानों की तकदीर बदल दी। उन्होंने सदैव सुशासन के प्रयास किए। देश के करोड़ों किसानों को उनके बैंक खाते में सीधे राशि प्रदान करना अटल जी को श्रद्धांजलि होगी। प्रधानमंत्री ने नए कृषि कानूनों के प्रावधानों तथा उनसे किसानों को होने वाले लाभों के बारे में भी जानकारी दी है। उन्होंने कहा है कि नए कृषि कानूनों में यदि किसी भी तरह की कमी है तो उस पर चर्चा करने के लिए सरकार खुले मन से तैयार है। निर्धारित मुद्दों पर चर्चा के लिए किसान हमारे साथ आएं।